गुद मॉर्निंग टो क्लास पॉर्ज स्टुडेंट वेलकम टो एसेंट ऑनलाइन क्लासेज सेकेंड पार्ट पर्स पार्ट आपने थर्ड क्लास में पढ़ लिया था जैसा कि यह चैप्टर फर्स्ट लास्ट ताइम जो मैंने उंबर्ख दिया था आयोप यह सबने आपने अच्छे से उंबर्ख करने होगा और यह पेज नंबर वगर भी बतायते और वापस से आप अच्छे से पार्ट क्या क्या होते हैं कम्प्यूटर के बार ही पार्ट क्या होते हैं और इंटर्नली पार्ट क्या होते हैं अम मैं पार्ट के बारे में इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे parts of a computer a human body is made up of a different part each part does a special work अपनी जो मनुस्य की body होती है वो भी उसमें भी different parts होता है जैसे कान है, सुनने के लिए होता है आँख देखने के लिए होता है मुँ बोलने के लिए होता है वैसे अर पार्ट का अपने एक specific काम होता है दिमाग, brand जो सोचने के लिए और activities करने के लिए होता है, each part does a special work similarly ये computer इजे made up of a different parts उसी तरह computer भी किसे different parts से बनता है these parts perform a different function और अर part अपने अलग-अलग function रखता है all these parts together make a computer work सब parts मिलके computer को एक specific tax को complete करने के लिए important होता है main part of a computer computer के कौन-कौन से main part होता है एक computer has four main part कितने four ऐसे तो बहुत से parts होते हैं internally आप बड़ी classes में पढ़ेंगे लेकिन आपकी class में या main जो बार बड़े रोप से जो parts है उसके बारे में आप कौन सी class में पढ़ते हो फॉर्थ में computer के कौन से कितने part होता है फॉर्थ में यह एक ट्रिक है याद करने के कौन-कौन से four parts होता है the monitor monitor जो looks like a TV second keyboard keyboard जिससे टाइपिंग करने के लिए यूज होता है third one mouse mouse के बारे में भी हम पढ़ेंगे यह जो mouse होता है और यह keyboard होता है इसको बड़े रूप से हम आगे इसी चैप्टर में पढ़ेंगे and CPU CPU तो आपको सबको पता है brand of the computer center processing unit the monitor, keyboard and mouse are the attached to the CPU यह तीनो parts monitor, keyboard and mouse यह तीनो parts किसे attach होता है यह computer के brand से होता है जिसको CPU बोला जता है attached to the CPU by wiring to make them work जैसे की human body में जैसे की human body में अपने आख, कान और यह सब चीजे किस से connect होती है brand से connect होती है Sam वैसे का वैसे इसके अंदर भी यह चीज होती है अब अम किस के बारे में monitor the monitor looks like a TV screen यह जो monitor होता है कैसा दिखता है TV screen के जैसा it is also known as VDU यहां पे आप क्या लिखोगे IMP monitor को क्या बोला जाता है VDU Visual Display Unit Visual Display Unit VDU CPU तो होता है Central Processing Unit और VDU होता है Visual Display Unit It shows the text which we type through the keyboard अब हम keyboard या mouse की मदद से जो भी हम activity करते है वह display कहा होता है वह computer की screen पे होता है और उस screen को क्या बोला गया है उस screen को monitor सब्द दिया गया है We can see movie and cartoon on a monitor और computer की screen पे हम movie भी देख सकते हैं और cartoon को भी animation movie भी computer में देख सकते हैं अब यहां पे आप parts number one लगाओगे part one अब हम पढ़ेंगे part two यह four main parts में होता है keyboard keyboard के बारे में हम पढ़ेंगे सबको keyboard देखा हुआ है last class में मैंने बताया था और ऐसे भी आपके सबको अच्छा से keyboard देखा हुआ होगा A keyboard as many buttons इसके अंदर बहुत से button होता है A से Z तक होता है special character aesthetics भी होता है special character होता है और zero to nine number भी main होता है सबको क्या बोलते है keys बोलते है क्या बोलते है keys A keyboard as many buttons which are called keys it is used to type letter और इसमें क्या होता है type letter letter को typing करने के लिए या notice बनाने के लिए भी इसका काम किया जाता है number number भी इसके अंदर यहां पे आप यह देखेंगे यह number भी होता है यह आपको दिख रहा है one two three four यह number भी इसके अंदर होता है it is used type letters numbers and words on a computer आम यह type करेंगे वह कहां पे display होगा वह display होगा monitor पे the keys with English letters are alphabet number और a से z तक जो number होता है उसको क्या बोलता है a से z तक यहां प्रैकेट में भी आप लिख लोगे alphabet कितना होता है twenty six twenty six number यह होता है the keys with numbers और number जो होता है उसको number की बोला जाता है यहां पर ब्रैकेट में आप लिखोगे zero to nine यह number की होता है a to z तो होता है alphabet की और zero to nine होता है number की बहुत ही easy है यह keyboard के बारे में और third one है mouse mouse के बारे में हम पड़ेंगे सबको सबके देखा हुआ है यह mouse यह left button यह right button और यह cursor की होती है और यह यह जो USB है यह किससे connect होता है keyboard and mouse are connected to किससे connect होता है connected to CPU a computer mouse has two or three button इसके अंदर कितने button होता है mostly mouse में two button होता है left and right it is used to point, move and select an item on a computer screen और यह इसका use क्या होता है इसको जो pointer होता है pointer कैसे होता है mouse का ऐसे mark होता है यह इसका क्या होता है pointer it is used to point, move एक जगा से दूसरी जगा and select the item को और computer screen के द्वारा इसको item को select किया जाता है जो display कहां पे होता है monitor पे it is always kept on a mouse paid और इसको कहां पे यह होता है इसको अमेशा कहां पे रखना चाहिए इसको switch जगा पे और यहां पे एक क्या होता है एक cover आता है नीचे जिसको क्या बोलता है mouse pad ताकि यह इसके अंदर मिट्टी नहीं जाए और easily इसको move कर सकते हैं it also help us to draw picture and play games और यह किसमे picture को draw करने में और game केलने के लिए भी इसका use होता है आज हमने क्या पड़ा computer के form and parts monitor keyboard and mouse यह next class में मैं आपको पड़ाऊंगा और homework में आपको बहुत छोटा सा homework है recall time में first और second ही करना है आज के लिए इतना ही thank you